तो इस वीडियो में जो Display Test करते हैं between Galaxy S21fe, Snapdragon and Exynos variant, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो है हमारा राइट में स्नैपड्रैगन वेरिएंट है ट्रिपल एट और लेफ्ट में जो Exynos 2100 वेरिएंट है। और ये मुझे ना अभी नोटिस किया जब मैं जो इनके ऊपर अभी टेम्पर्ड ग्लास लगाने वाला हूँ, तो जो मैंने यहाँ पे जो है लाइट थीम जो है दोनों पे ऑन कर दी है, तो मुझे जो डिस्प्ले का जो कलर टेम्परेचर है वो थोड़ा डिफरेंस देखने मिल रहा है Snapdragon triple eight versus Exynos 2100 में। Uh, मेरी जो डिस्प्ले सेटिंग है वो सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने सेम रखी है, कुछ चेंजेस नहीं है। ब्राइटनेस दोनों की सेम है, इवन uh, जो मोशन है वो स्टैंडर्ड है, दोनों पे सिक्सटी हर्ट्ज पे मैंने सेट किया है। यहाँ पे आप देख सकते हो स्क्रीन मोड भी दोनों का सेम है, इसमें भी जो है मैंने कोई डिफरेंस यहाँ पे रखा नहीं है। लेकिन तो भी जो है स्पेशली जब हमारा जो ये डिस्प्ले है यहाँ पे कोई भी वाइट कलर में जो बैकग्राउंड आपको आता है, तो Exynos 2100 का जो डिस्प्ले है ये यहाँ पे मुझे वार्मर टोन जो यहाँ पे देखने मिल रहा है, और जो Snapdragon ट्रिपल एट वेरिएंट का डिस्प्ले यहाँ पे मुझे कूलर टोन जो है देखने मिल रहा है। वाइट कलर में यहाँ पे डेफिनेटली नोटिसेबल है। अभी मुझे पता नहीं कि आपको वहाँ पे कैसे देखने मिल रहा है। बाकी व्यूइंग एंगल्स वगैरह सारी चीज़ें जो है एकदम फाइन है। और अभी तक मैंने दोनों के ऊपर टेम्पर्ड ग्लास अप्लाई नहीं किया है, टेम्पर्ड ग्लास अभी अप्लाई करूंगा इसके बाद के वीडियो का। दोनों पे बस जो है मैंने यहाँ पे कवर अप्लाई किया है, टेम्पर्ड ग्लास अभी तक अप्लाई जो है नहीं किया है। और टेम्पर्ड ग्लास अप्लाई करने के लिए जो है मैंने यहाँ पे वाइट कलर की जो ये लाइट थीम जो है अप्लाई की थी, और तभी मुझे नोटिस हुआ डिफरेंस, इसलिए मैंने चाहा कि आपको मैं दिखा दूँ। तो यहाँ पे एक्सिनोस में वार्मर है और हमारे स्नैपड्रैगन में जो यहाँ पे कूलर टोन जो है मुझे वाइट कलर में देखने मिल रहा है। और जैसे अगर मैं फॉर एग्जांपल कोई यहाँ पे यहाँ पे मैंने पहले से वीडियो ओपन करके रखी है, यहाँ पे हमारा रीलोड हो गया स्नैपड्रैगन एक्सिनोस में, ओके नहीं रीलोड नहीं, नीचे है ये वीडियो। तो इनको जो है मैंने सेम यहाँ पे जो है मैंने सेट करके रखा है, यहाँ पे थंबनेल दिख रहा है, यहाँ पे वीडियो जहाँ पे रुका हुआ है वहाँ पे ही मैंने रखा है। और ये है कि दोनों में जो है मैंने ब्राइटनेस सेम जो है सेट की हुई है। तो यहाँ पे जो है मैं दोनों में वीडियो रेज्यूम कर देता हूँ, तो आपको जो है थोड़े आइडिया आ जाएंगे। मैं दोनों को जो सेट कर, तो अभी आप देख सकते हो वीडियो जो है हमारी चलनी शुरू हो चुकी है दोनों वेरिएंट में। और यहाँ पे फुल स्क्रीन करता हूँ मैं, यस। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो दोनों भी जो है मैंने डिस्प्ले को जितना मतलब जूम है एजेस तक उतने मैंने जूम रखे हैं, और दोनों की क्वालिटी यहाँ पे आप देख सकते हो। ये जो है Snapdragon ट्रिपल एट है और ये वाला Exynos 2100 है। तो यहाँ पे अगर आपको कुछ कलर डिफरेंस वगैरह देखने मिल रहा है तो मुझे यहाँ पे आप बता दीजिए। व्यूइंग एंगल्स जो है दोनों के अच्छे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो। मैं जो है ऑलमोस्ट नाइन्टी डिग्री तक जो है फ़ोन को ऐसे स्ट्रेट रख रहा हूँ, कोई ऐसे व्यूइंग एंगल्स में जो है कोई यहाँ पे इश्यूज़ वगैरह देखने नहीं मिल रहे हैं।
बस जो कलर टेम्परेचर है, कलर टेम्परेचर दोनों डिस्प्ले का वो थोड़ा मुझे डिफरेंट लगा। थोड़े सैचुरेटेड एंड पॉपी कलर आते हैं Exynos 2100 वेरिएंट में एज़ कंपेयर टू हमारा Snapdragon 888 वेरिएंट। यहाँ पे जब जबकि मैंने डिस्प्ले को जो विविड मोड पे सेट किया, बट उतने सैचुरेटेड कलर नहीं आते जितने यहाँ पे Exynos 2100 के डिस्प्ले में मुझे देखने मिल रहे हैं। थोड़ा सा जो मैं जूम इन कर लेता हूँ तो आप देख के बता सकते हो कौन से डिस्प्ले में जो आपको सैचुरेशन ज़्यादा देखने मिल रहा है, कौन सा डिस्प्ले आपको वार्मर और कौन सा डिस्प्ले में आपको जो है कूलर कलर टोन देखने मिल रहा है। तो सैचुरेशन और पॉपी कलर जो है, जो ज़्यादा वाइब्रेंट कलर जो मुझे एक्सिनोस के वेरिएंट में देखने मिल रहा है as compare to Snapdragon 888। तो दोनों भी जो है सेम ही फ़ोन है Galaxy S21fe 5G, लेकिन जो है डिस्प्ले पैनल में जो है कलर टेम्परेचर दोनों में डिफरेंट यहाँ पे जो है देखने मिल जाता है। फिर आप दोनों को जो है कितने भी एंगल में वगैरह रखो, व्यूइंग एंगल्स वगैरह सारी चीज़ें दोनों में सेम है, बट जो टेम्परेचर है कलर टेम्परेचर वो यहाँ पे मुझे डिफरेंस देखने मिल रहा है। ये देख सकते हो आप यहाँ पे जो है क्लियरली जो है सैचुरेटेड डिस्प्ले हमारा Exynos 2100 का as compare to Snapdragon 888, जो मुझे पसंद है। मतलब पॉपी कलर, ऐसे पंची कलर जो है मुझे पसंद है, इसलिए मैं पंची विविड मोड पे रखता हूँ। लेकिन यहाँ पे वो कलर्स <laughs> देखने मिल रहे हैं मुझे, लेकिन Snapdragon 888 में जो उतने ज़्यादा वाइब्रेंट कलर देखने नहीं मिल रहे। ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सैमसंग के पैनल है तो आपको क्वालिटी दोनों में देखने मिलती है, लेकिन पंची कलर की अगर बात हो तो Exynos 2100 जो है बहुत अच्छे पॉपी पंची जो है कलर यहाँ पे दिखा रहा है as compare to Snapdragon 888। तो आप देख के जो है चूज़ कर सकते हो कि आपको जो है कौन सा डिस्प्ले यहाँ पे बेटर लग रहा है। ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट माइनर डिफरेंस डेफिनेटली है, क्योंकि कलर टेम्परेचर जो है दोनों का uh, यहाँ पे अलग अलग देखने मिलता है, इसलिए वाइट्स भी जो है थोड़े वार्मर वाइट्स आपको यहाँ पे Exynos 2100 में देखने मिलते हैं। यहाँ पे ब्लू भी देख सकते हो, सी ब्लू वगैरह यहाँ पे थोड़ा पंची कलर में जो देखने मिलता है एज़ कंपेयर टू थोड़ा नेचुरल कलर जो हमारा 888 में देखने मिल रहा है डिस्प्ले में। शैडोज एरिया वगैरह यहाँ पे भी जो कलर है पंची है, यहाँ पे भी आप ब्लू नोटिस कर सकते हो।
तो क्वालिटी वाइज दोनों डिस्प्ले अच्छे हैं, बस जो कलर टेम्परेचर है वो यहाँ पे आपको जो है डिफरेंस देखने मिलता है, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा जो है पंची कलर जो है यहाँ पे Exynos 2100 में देखने मिलता है as compare to Snapdragon triple eight. लेकिन यहाँ पे भी जो आपको पंची विविड कलर देखने मिलते हैं, लेकिन जो इंटेंसिटी है कलर्स की बहुत ज़्यादा पंची देखने की, वो जो आपको Exynos 2100 में जो ज़्यादा अच्छी देखने मिलती है। और कुछ ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस नहीं है, लेकिन डिफरेंस दोनों में नोटिसेबल है, जो आपको स्पेशली लाइट कलर्स में देखने मिलता है, वाइट कलर में देखने मिलता है। थोड़े जो पंची कलर होते हैं, रेड हो गया, ग्रीन हो गया, उनमें जो आपको यहाँ पे देखने मिलता है। अभी मैं आपको RGB Test करके दिखाता हूँ दोनों भी वेरिएंट में, तो आपको वापस जो है डिस्प्ले में अगर कुछ डिफरेंस होगा कलर्स में वो आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। दोनों में एक साथ वीडियो स्टार्ट करके three two one and go. तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों में रेड आपको जो है किस तरह से दिखने मिल रहा है, और दोनों का व्यूइंग एंगल सेम है, दोनों को सेम व्यूइंग एंगल पे मैंने पकड़ा हुआ है ताकि आपको रिफ्लेक्शन ना दिखे लाइट का। तो यहाँ पे ग्रीन भी जो है मुझे अच्छा जो है दोनों डिस्प्लेस पे देखने मिल रहा है, थोड़ा सा पंची है हमारे S21fe Exynos variant में। अगेन यहाँ पे ब्लू भी जो है थोड़ा सा डार्कर मुझे देखने मिल रहा है Snapdragon 888 में। यहाँ पे ये ब्लू अगेन मुझे Snapdragon 888 में ज़्यादा जो है पंची देखने मिल रहा है। पर्पल यहाँ पे मुझे जो Exynos 2100 में जो ज़्यादा जो है पंची देखने मिल रहा है, वाइब्रेंट विविड। येलो अगेन मैं कहूँगा यहाँ पे Exynos 2100 में जो ज़्यादा येलो देखने मिल रहा है मुझे कलर। यहाँ पे थोड़ा सा लाइटर येलो लग रहा है मुझे Snapdragon 888 में। और ये तो ब्लैक है, तो ब्लैक में जो है दोनों भी डार्क हो जाती है, डिस्प्ले ऑफ ही हो जाती है एक तरह से ब्लैक में। और अभी वाइट कलर आएगा, तो वाइट में आप देख सकते हो वार्मर वाइट Exynos 2100 का है, कूलर वाइट Snapdragon 888 वेरिएंट का है। तो इस तरह से जो है आपको थोड़ा जो है कलर टेम्परेचर में डिफरेंस देखने मिलता है Galaxy S21 FE 888 versus Galaxy S21 FE Exynos 2100। तो ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जो आप लाइक कर सकते हो, चैनल को यहाँ पे नीचे सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।